दूसेटी इंडिया तो हैं कैबिनेट आपको बता दे कैबिनेट में यह फैसला लिया गया है जानकारी मिल पा रही है कि आधीनियम में विवा पंजी करन की जो अनुमती थी उस प्रापधान को अब निरस्ट कर दिया गया यानि कि बाल विवा रोकने को लेकर उसकी दिशा को लेकर ये महतपून कदम जो है वो असम कैबिनेट की तरफ से लिया गया है और इस फैसले का सीधा सीधा असर जो मुस्लिम महिलाएं हैं उनकी बेहतरी के लिए होगा लेकिन समझे ए कि असम सरकार ने मुस्लिम विवा हो और तलाख पंजी करन अधिलिया मुस्लिम को खत्म कर दिया है और इस फैसले के बारे में अगर आपको बताएं तो फैसला जो वेहत एहम माना जा रहा है और 23 फरवरी 2024 को असम कैबिनेट ने सदियों पुराने असम मुस्लिम विवाह को खत्म कर दिया है और इसके पीछे मकसद ये बताया जा रहा है कि इस अधिलियम में विवाह की अगर बात करें तो जिस तरीके से भी विवाह में तमाम प्रावधान शामिल थे भले ही दूला और दूलन 18 और 21 के हों लेकिन कानून आविश्यक बताया गया था ये कदम असम में बाल विवाह पर रोक लगाने की दिशा में एक महत्वपूर कदम बताया जा रहा है और असम सरकार के फैसले के बाद सियम हिमंता विश्वा सर्मा ने सोचल मेडिया एक्स पर लिखा है कि 23 परवरी 2024 कौसम कैबनेट ने सधियो पुरा ये कदम असम में बाल विवाह पर रोक लगाने की दिशा में एक बहुत ही महत्वपूर कदम माना जा रहा है और इस बीच आपको बता दे है All India United Democratic Front ने असम सरकार के फैसले पर आपती जताई है यहां बहुत सारे कश्ट कम्यूटी की लोग है जो UCC यहां लाके जो करना चाहते है वो खुद उनके कम्यूटी में है आप BGP के फॉलिवर्स वो सब प्रैक्टिस कर रहे है Poligemi की बात कर रहे थे यह जोरोशोट से BGP के बहुत सारे फॉलिवर्स है, बहुत सारे लोग है बहुत सारे कम्यूटी है, जिनके हाप Polygemi है आप उसको बें नहीं कर सकते प्रॉल इंडिया युनाइटेड जेमोक्रेटिक फ्रंट ने असम सरकार के फैसले पर आपत्थी जताई है लेकिन यूसिसी क्या है? यूनिफॉर्म सिविल कोड याने की समान नागरिक सहीता का मतलब क्या है ये भी हम आपको बताएंगे हर किसी के लिए समान कानून होना फिर चाहे वो नागरिक किसी भी धर्म का हो या फिर किसी जाती का हो देश में अपराधि कानून एक ही होना चाहिए कोई भी जुर्म करने पर सजा वही दी जाती है जैसा की कानून में लिखा हो तब अपराधी का धर्म नहीं देखा जाता लेकिन शादी हो, तलाक, मिंटिनेंस या फिर उत्राधिकार के मामलों में ऐसा नहीं होता है तब हर धर्म में अलग-अलग परसनल लौक का पालन किया जाता है लेकिन युनिफॉर्म सिविल कोड इन परसनल लौक की अब जगा ले लेगा और सब के लिए एक जैसा कानून होगा अजबीच बड़ी खबर आ रही है राजस्तान के कोटा से यहाँ परे खेरान करने वाली खबर सामने आई है कोटा में तीन शिक्षिकों पर धर्मांतरण करवाने के प्रियास का आरोप लगा है इन आरोपों के सामने आने के बाद राजस्तान के शुक्ष्या विभाग में दो शिक्षिकों को निलंबित भी कर दिया गया है तीसरे पर करवाई की तैयारी की जा रही है दावा तो यही किया जा रहा है कि आरोपी शिक्षकों का संबंध प्रतिमंदित संगठन PFI से है और आपने देखा है कि हाली दिनों में PFI पर किस तरीके से शिकंजा जो है कसा जा रहा है मामला कोटा के सांगोध कस्बे के पास एक सरकारी स्कूल का बताया जा रहा है जहांके तीन टीचर्स पर एक हिंदू चात्र के धरम कॉलम में मुस्लिम लिखने का आरोप लगा है बच्चों के परिजन और हिंदू संगठनों ने आरोप लगाया है कि छात्र के साथ लव जिहाद और धर्मांत्रन किया जा रहा था इन आरोपों के बाद शुक्षा विभाग ने ये बड़ी करवाई की है दो पर शिकंजा कसली आ गया है तीसरे पर कारवाई की तयारी की जा रही है मैंने तीन सिक्सकों के खिलाब कठोर कारवाई का करने का मन बनाया है और इसी के संधर्म में मैंने दो अध्याफकों को तो निलमीद कर दिया है इसमें फिरोज खान अध्यापक लेवल वन है और दूसरा मिर्जा मुझादीन सारी शिक्सक है इसको भी निलमित कर दिया है और एक सबाना है उसको उसके भी खिलाब आगे कारवाई कर दिया है ये तीनों को मैंने विकाने भीज दिया है पस्तिती भवानी का रुकर लेते भवानी हमारे सेयोगी मासा जूरे भवानी कब से धर्माद्रन का खेल चलग रहा था कितने बच्चे इसकी जद में आ चुके हैं अब तर देखी ये बहत काफी गंबीर मामला है और इसमें इसलिए कारवाई की गई है और जो शिक्षा मंतरी मदन दिलावर का कहना है कि तीन बाते एक तो वो कह रहे हैं कि प्राइमरी जाच के अंदर ये साफ हो चुका है मोटे तोर पर ये एक साजिस थी एक साजिस अडियंतर के काम हो रहा था अगर साजिस थी तो अपना आप में बहुत बड़ा मसला है कि और क्या केवल एक स्टूडेंट तक सिमित है या जादा स्टूडेंट इसकी जाच की जारी है शिक्षा मंतरी का कहना है कि हो सकता हो कि ये और भी स्कूलों के अंदर बड़े पेमाने पर भी हो स संगतन है PB FI पर क्रेकडाwn हो चुका । अब अगर इस तरीके से इंवोल्मेंट है उसकार वह इस तरीके से कर रहा तो यह बड़ा आपराद हो जाता और जाहीर तो पर इसमें बड़ी कारवाई हो सकती है ये प्रांबरी कारवाई निया तो अब यह तमाम तरीके से इसके इन्वेस्टिकिशन की जा रही है पूरे मसले में कि जिस पहली छात्रा का मामला आ रहा वह आना कि उसने एडिविशन काफी पहले लिया था लेकिन उसके जो कॉलम के अंदर हिंदू की जगे इसलाम लिखाया था अब उसके अंदर बाकी के फॉम भी देखे जाएंगे कि किन स्टूडेंट्स पे और जबरन दवाव बनाया जा रहा इस्टूडेंट्स की बयान लिये जा सकते हैं जिनसे पूछा जा सकता है कि क्या दवाव बनाया जा रहा है किन किन पर दवाव बनाया गया और इसमें सिक्षकों के साथ में और किन का इंवल्मेंट है ये भी कि यही जो सबसे बड़ा सवाल नमाज पड़ाई जाती ती जहां पर आरोप यह जो हिंदुवादी संगेटरों ने एक ज्यापन दिया था शिक्षा मंत्री को जिसमें आरोप लगाया था कि स्टूडेंट्स को जबरन नमाज पड़ाई जारी थी तो इसकूल के अंदर पहले प्राइमरी जारी तो उसको लेकर इनिवस्टिशन चल रही और प्राइमरी तोर पर शिक्षा मंत्री कह रहे हैं कि कुस तत्ये उनको मिल चुके यानि कि कुछ चीजे प्रमानित हो चुकी है और आगे की जांच में बवानी लेकिन सवाल तो यही है कि तख्यों का किस तरीके से इस्तमाल किया जाता है क्या केवल निलंबन सिक्षिकों का यही एक मात्र सिलूशन है इसके आगे कितनी कडाई से यह जो गतविधियां चल रहे हैं उन्हें रोका जाना चाहिए क्योंकि झाल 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 झाल